नमस्कार दोस्तों, tricky guru amit gupta के YouTube चैनल में आज आपका फिर से स्वागत है। और आज हम आपके लिए लेकर आ गए हैं यूपी पुलिस की परीक्षा को ध्यान में रखते हुए top 10 मॉक टेस्ट जो कि reasoning के लिए है। और इन सभी प्रश्नों को हल करके आप यूपी पुलिस की तैयारी अगर आप कर रहे हैं तो अपनी तैयारी को सही दिशा दे पाएंगे। तो इन सभी प्रश्नों को हम लोग हल करेंगे बिल्कुल ट्रिकी अप्रोच के साथ। और पहला प्रश्न आपके ये सामने है और इन प्रश्नों को आप सबसे पहले देखते ही वीडियो को रोक दिया करिए, पॉज कर दिया करिए, उसके बाद खुद से रफ पेपर लेकर बैठिए, उसमें प्रश्नों को हल करिए, उसके बाद ही वीडियो को जब आगे आगे बढ़ाएंगे तभी आपको वीडियो का पूरा लाभ मिल पाएगा। तो देखिए यहां पर लिखा हो परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले छात्र, यानी परीक्षा में जो छात्र सफल होने वाले हैं, जो छात्र उत्तीर्ण होने वाले हैं, उत्तीर्ण यानी कि पास होने वाले छात्र, तो पास होने वाले छात्रों की एक सूची है। उस सूची में गुड्डू का कोई लिस्ट है, मान लीजिए ये लिस्ट है, तो इस लिस्ट में गुड्डू का स्थान ऊपर से अगर गिना जाए तो सोलहवां और नीचे से गिना जाए तो कितना है, उनतीसवां है, उनतीसवां था। ये केवल पास लड़कों का सूची है, सफल लोगों की सूची है, उत्तीर्ण लोगों की सूची है। उसमें ऊपर से इसका स्थान सोलहवां और नीचे से उनतीसवां था। तो सबसे पहले टोटल पास छात्र कितने हैं, सफल छात्र कितने हैं, उत्तीर्ण छात्र कितने हैं, ये निकाल लिया जाए। और इसके के लिए नियम, नियम आपको पता ही है कि कुल छात्र निकालना होता है तो प्रारंभ से स्थान प्लस अंत से स्थान और माइनस एक, तो उनतीस और सोलह जोड़कर आप एक घटा देंगे तो कुल पास छात्रों की संख्या आराम से निकल जाएगी। नौ और छह पंद्रह, दो एक तीन, तीन एक चार, पैंतालीस, यानी कि एक घटा देंगे तो इसमें से हमारा हो जाएगा चौवालीस। यानी टोटल पास छात्र कितने हमें पता चल गए, तो चौवालीस है टोटल सफल छात्र। और यहां पर कह रहा है कि छात्रों में छह छात्रों ने इस परीक्षा में भाग ही नहीं लिया है, लेकिन लास्ट में पूछा कक्षा में कुल कितने छात्र थे, चाहे वो सफल हो असफल हो या परीक्षा में भाग न लिए हो, लेकिन टोटल छात्र कितने हैं, तो सफल तो है चौवालीस। अब छह जो है इस प्रतियोगिता में भाग नहीं लिए, लेकिन वो पढ़ते तो हैं, इसलिए इन छहों को भी जोड़ना पड़ेगा। ये क्या है, प्रतियोगिता में भाग नहीं लिए, भाग नहीं लेने वाले छात्रों की संख्या है छह। अब और पांच छात्र अनुत्तीर्ण रहे, यानी फेल हो गए, यानी कि इस चौवालीस में ये पांच सम्मिलित नहीं है, वो फेल हो गए थे, तो लेकिन छात्र तो है, पढ़ते तो है, तो इनको भी पांचों को भी जोड़ना पड़ेगा। तो चौवालीस और छह हो जाएगा पचास, और पचास और पांच हो जाएगा आपका पचपन, यानी कि हमारा आंसर हो जाएगा विकल्प बी पचपन।
अगला प्रश्न है समरूपता का, बाजार संबंध मांग। तो पहले दो शब्दों में जब आप संबंध स्थापित कर पाएंगे कि इन दोनों में कैसा संबंध है, तभी आगे आने वाले दो शब्दों में संबंध स्थापित कर पाएंगे। कभी ये हिंदी के पर्यायवाची शब्द के संबंध में होता है, कभी विलोम संबंध होता है, और कभी जीके के कई तरीके के इतिहास, भूगोल, विज्ञान के प्रश्नों पर भी आधारित प्रश्न होते हैं। तो यहां कह सकते हैं इकोनॉमिक्स का प्रश्न है, बाजार संबंधी मांग। बाजार किस पर आधारित होता है? मांग पर। बाजार का मूल्य कैसे निर्धारित होता है? मांग के आधार पर। बाजार किससे नियंत्रित होता है? मांग से। तो कृषि किस पर आधारित है? तो मानसून पर। तो हमारा आंसर हो जाता है विकल्प डी। अगला प्रश्न है नॉन वर्बल reasoning से, जो कि श्रृंखला परीक्षण का और शाब्दिक बुद्धि परीक्षण से प्रश्न है। तो ध्यान से चित्रों को देखिए और उत्तर देने का प्रयास करिए। वीडियो को रोक दीजिए थोड़ी देर के लिए। अब देखिए इसका हल देखते हैं हम लोग। तो देखिए ये जो तीर का मुंह है जहां पर है उसका ठीक विपरीत यानी 180 अंश कहा जाए तो ये होगा। तो इसमें इसी तरफ में ये क्या हुआ है, तीर चला आया है, यानी कि तीर का मुंह इधर है तो 180 अंश पलट दीजिए, यानी ठीक अपोजिट साइड में आ गया है। ये ऐसा वाला जो डंडा वाला तीर है ये ऊपर है तो ये तुरंत 180 अंश पलट दीजिए तो देखिए नीचे आ गया है। तो उसी तरीके से अब इसको भूल जाइए यहां से कहानी। अब इसके साथ भी अगर ऐसा किया जाए तो ये वाला तीर यहां पर है तो 180 अंश पलटेगा तो यानी कि यहां चलाएगा ऐसे। अब ये चौकोर वाला इधर है, 180 अंश पलटेगा तो कहां चलाएगा, यहां पे। तो ऐसा किसमें है, तो ऐसा है विकल्प डी में हमारा आंसर हो जाएगा हंसते हंसते डी। अब फिर से ये प्रश्न समरूपता का, हाथी है दृढ़ त्वचीय प्राणी पैकीडर्म श्रेणी का, तो इसी तरीके का जोड़ा कौन है जो कि सही है, तो कंगारू है मार्सुपियल यानी कि धानी प्राणी, धानी वर्ग का प्राणी है कंगारू, ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। तो हमारा आंसर हो जाता है सही सी, जो कि बिल्कुल वैसा ही जोड़ा है जैसे हाथी और दृढ़ त्वचीय प्राणी पैकीडर्म लिखा हुआ है। तो इसमें भूगोल की जानकारी, जीव विज्ञान की जानकारी आपको चाहिए थी, जंतु विज्ञान की जानकारी चाहिए थी। अब देखिए वेन आरेख का प्रश्न है, इसमें पूछा गया उक्त, उक्त मतलब ऊपर वेन आरेख में किस अक्षर के द्वारा, किस अक्षर के द्वारा, किस अक्षर के द्वारा उस वर्ग को यानी उस वस्तु को दर्शाया गया है या उस उन लोगों को दर्शाया गया है जो सरकारी कर्मचारी हैं, यानी जो सरकारी कर्मचारी हैं और निजी कर्मी भी हैं, निजी कर्मी भी हैं। तो देखिए किसकी किसकी बात कर, सरकारी कर्मचारी, तो ये है सरकारी कर्मचारी और ये है निजी कर्मचारी। सरकारी कर्मचारियों का वृत्त ये है और निजी कर्मचारियों का वृत्त ये है। तो इन दोनों वृत्तों को बनाने में दोनों में कॉमन कौन है? तो टी है और एन है, दो ही है, एक टी है एक एन है। वैसे तो देखा जाए विस्तृत पैमाने पर तो एन भी हमारा आंसर है और टी भी आंसर है, लेकिन एन जो है जितना पूछा जा रहा है उतना ही है, यानी सरकारी कर्मचारी है एन, देखिए क्योंकि सरकारी कर्मचारी वाले वृत्त में है, और निजी कर्मी भी है क्योंकि एन निजी कर्मी के वृत्त में भी है, तो सबसे सटीक आंसर तो एन है। अब लेकिन टी इसलिए नहीं है क्योंकि ये सरकारी कर्मचारी और निजी कर्मचारी के साथ साथ स्नातक भी है, जबकि स्नातक पूछा नहीं गया, इसलिए टी को हम लोग एलिमिनेट कर सकते हैं। फिलहाल में हमारा आंसर जो है सी हो जाएगा, जो कि एन लिखा हुआ है। अलग छांटना है तो बहुत ही आसान प्रश्न है। आजकल देखने में आते हैं कि ज्यादातर प्रश्न वर्ग घन के आधार पे होते हैं। वर्ग करके कुछ जोड़ दिया जाता है, वर्ग करके कुछ घटा दिया जाता है, घन करके कुछ और जोड़ते हैं, घन करके कुछ घटा देते हैं। लेकिन यहां पर ऐसा घटाना जोड़ने वाली भी बात नहीं है। ये जो है तीन का घन है, ये चार का, और ये जो है छह का घन है। ये घन नहीं है इसलिए यही हमारा आंसर है। कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि तीन घन ना हो, एक ही घन हो जो विकल्प में है, तो वो भी आंसर हो सकता है। आंसर हो गया पचहत्तर, विकल्प सी। अब ये है श्रृंखला परीक्षण का रिपीट श्रृंखला का प्रश्न। तो इसमें तरीके तो कई हैं ट्रिकी, लेकिन जब सारे ट्रिक काम ना करें तो सब लास्ट में एक ट्रिक ऐसा होता है कि यानी सभी विकल्पों को, यानी विकल्प ए को खाली स्थान पर क्रमशः भर के देखिए, फिर बी को, फिर सी को, फिर डी को, और भरने के बाद ये चेक करिए कि किस विकल्प को भरने से एक स्पेशल क्रम बन जा रहा है, रिपीट होने वाला या कुछ स्पेशल क्रम बन जाना चाहिए। तो अगर हम लोग विकल्प ए को भरते हैं, पहले खाली स्थान पर ए, दूसरे पर बी, तीसरे पर बी, तीसरे पर, चौथे पर ए, ए, और उसके बाद हम लोग देखते हैं कि क्या ऐसा है, कुछ खासियत है ए को भरने के बाद पहले विकल्प को अगर नहीं है तो फिर हम लोग बी को भर के चेक करेंगे, सी को चेक करेंगे, इस तरीके से चेक करते हैं। और ज्यादा से ज्यादा प्रश्नों की प्रैक्टिस करेंगे तभी इस तरीके के कठिन वाले प्रश्नों को आप हल कर पाएंगे। तो इसमें क्या बना बन सकता है group A B B A, देखिए बीच में क्या है डबल बी और अगल बगल ए, और इसमें क्या है, इसमें बीच में डबल बी और इसमें बीच में डबल ए, किनारे किनारे बी हो गए। फिर बीच में क्या है डबल बी, फिर क्या है बीच में डबल ए, यहां पे ध्यान दीजिए, बीच में डबल बी, बीच में डबल ए, बीच में डबल बी, बीच में डबल ए। अब देखिए इसको देखिए, किनारे किनारे ए, किनारे किनारे बी, किनारे किनारे ए, किनारे किनारे बी, यानी कि संयोग से हमारा पहला ही आंसर सही हो गया।
एक चीज और भी देख सकते हैं, यहाँ पे पहले खाली स्थान पे सब में ज्यादा ई को छोड़ दिया जाए, आपके परीक्षा में अगर चार ही विकल्प होते हैं तो सभी विकल्पों में कह सकते हैं कि पहले खाली स्थान पर ए ही भरने की परंपरा है, तो ए भर के भी आप चेक कर सकते थे। अब देखिए ये भी नॉन वर्बल reasoning का प्रश्न है और इसमें भी बताना है कि यहां पर आगे अगला चित्र यानी यहां पर क्या आएगा। तो देखिए इसमें केवल ओ लिखा हुआ है या ये कहिए कि वृत्त बना हुआ, कितने, तो एक दो तीन चार पांच छह, एक दो तीन चार पांच छह, एक दो, सब में छह ही है, इसलिए संख्या से कोई मतलब नहीं है, यानी सब में छह है लेकिन वृत्त सब सादा सादा यानी वृत्त है। लेकिन अब क्या हुआ, परिवर्तन कहाँ हुआ, ऊपर, ऊपर जो है पहले तो ये ऐसे है तो 45 अंश क्लाक एंटी क्लॉकवाइज घूम गया है, अगर घूमना देखा जाए, फिर 45 अंश एंटी क्लॉकवाइज घूम गया है, फिर 45 अंश एंटी क्लॉकवाइज घूम गया है, फिर 45 अंश एंटी क्लॉकवाइज घूम गया है। अब 45 अंश घूमेगा तो ये ऐसे स्थिति रहने वाली है, ये क्लियर हो गया। फिर से देखिए ऐसे है, फिर ऐ-, ऐसे है 45 अंश, फिर 45 अंश, अब मेरा हाथ टूट जाएगा ज्यादा मोड़ देंगे तो फिर ऐसे, और फिर उसके बाद फिर घूमते हुए ऐसे हुआ है, और फिर ऐसे होने का नंबर है, यानी कि ऐसे जिसमें होगा वही आंसर होगा। तो दुर्भाग्य से सभी विकल्पों में ऐसे ही है। अगर ऐसा होता कि सब में ऐसे लिखा रहता, ऐसे लिखा रहता, ऐसे लिखा रहता, तो जिसमें ऐसे लिखा रहता तो वही हमारा आंसर हो जाता। कभी-कभी इतने से भी आंसर मिल जाता, लेकिन हमारा यहाँ पे भाग्य ने साथ नहीं दिया, सभी विकल्पों में ऐसे ही है, तो इस आधार पर नहीं मिला। तो अब हम लोग और इसके भीतर प्रवेश करते हैं। देखिए इसमें किसी में कोई अक्षर नहीं, लेकिन अब इसमें सबसे पहले परिवर्तन तो हम लोग देख लिए, यहां पर पी आ गया है ऊपर में। अब इसमें अब ये घूमा है तो बाएं साइड में तो पी है ही, अब नीचे परिवर्तन हो गया। देखिए इसमें ऊपर परिवर्तन, इसमें नीचे परिवर्तन हुआ, फिर इसमें देखिए फिर ऊपर परिवर्तन एक और अक्षर बढ़ गया। अब नंबर है ऊपर बढ़ने का, तो देखिए यहां पर स्टार बढ़ गया। अब नंबर है जो अगला आंसर आएगा, अब ये तीसरा वाला वो कोई चीज में बदलेगा, यानी पी एक्स के बाद अब अगला ओ जो है किसी या वृत्त जो किसी और चीज में बदलेगा, पी एक्स के बाद कुछ और। तो इसमें तो पी एक्स है ही नहीं, पी एक्स है ही नहीं, तो ये दोनों आंसर नहीं होंगे। इसमें पी एक्स है, इसमें पी के बाद एक्स ही नहीं है, तो तीसरा बदलने की कोई बात नहीं है, यानी हमारा आंसर कुल मिला के बी है, क्योंकि पी एक्स के बाद एस लिखा हुआ है। हमारा आंसर हो जाता है विकल्प बी।
फिर अलग छांटने वाले प्रश्न है, तो इसको अलग छांटिए, किस आधार पे आप अलग छांट सकते हैं इसको। तो देखिए बहुत ही आसान प्रश्न है, दुगुना के आधार पर है, इक्कीस दूना बयालीस, चौबीस दूना अड़तालीस, सैंतीस दूना चौहत्तर, लेकिन पैंतीस दूना अट्ठाईस नहीं होगा, इसलिए यही हमारा आंसर होगा। बहुत ही आसान प्रश्न है और ये सारे प्रश्न किसी न किसी परीक्षा में पूछे गए हैं। अब देखिए इस नवीन पैटर्न के प्रश्न में क्या कहा जा रहा है, थोड़ा अलग पैटर्न का प्रश्न है। ऐसा प्रश्न किसी न किसी परीक्षाओं में एक अजूबा सा प्रश्न पूछ देता है, वही अजूबा सा प्रश्न है जो किसी चैप्टर से कह सकते हैं संबंधित नहीं है। इन तीनों वर्गों को बनाने के लिए दस तीलियां, टेन, दस तीलियां का, तीलियों का प्रयोग की गई है। इनमें से न्यूनतम, न्यूनतम पे ध्यान दीजिएगा, न्यूनतम कितनी तिलियां हटा ली जाए कि दो वर्ग बचे। यानी कि ये जो दस तीलियों से बनाया गया है, यानी दस डंडों से बनाया गया है ये वर्ग तीन, लेकिन इसमें कम से कम कितना हम लोग डंडा हटा लें कि दो ही वर्ग बचे। यानी कोशिश करना कि कम से कम डंडा हटाना पड़े, कोशिश करके एक ही डंडा हटाएं और दो वर्ग बचे, या दो डंडा हटाएं और दो वर्ग बचे, या तीन डंडा हटाएं तो दो वर्ग बचे। यानी कि कोशिश यही करना कि दो ही वर्ग बचे और कुछ भी ना बचे और कोई डंडा ना बचे, सिर्फ, और कम से कम कितना डंडा हटाना पड़ेगा। तो देखिए अगर आप ये सोचेंगे कि इस डंडे को हटा दें, इस डंडे को हटा दें और इस डंडे को, यानी तीन डंडा हटा दें ये इतना, तो आपका ये वर्ग यानी कि ये वर्ग और ये वर्ग दो वर्ग बचेगा। या इसको रहने दे, अगर इस एक डंडे, एक डंडे इसको और एक डंडे इसको, इन तीनों डंडों को हटा दें तो एक ये वर्ग बचेगा, एक वर्ग, यानी ये दो वर्ग बचेगा। यानी कह सकते हैं कि तीन डंडे, यानी एक डंडा ये, एक डंडा ये, एक डंडा ये, या इसको एक दो तीन, इन दोनों में से किसी को भी हटाएंगे तो आप कहेंगे कि तीन डंडा हटाना पड़ेगा। लेकिन पूछा है न्यूनतम कितने डंडे हटाए जा सकते हैं, तो यहां से न्यूनतम नहीं मिलेगा। देखिए इस डंडे को हटा देंगे और इस डंडे को हटा देंगे, डिलीट कर देंगे, तो देखिए अब कुछ नहीं बचेगा, ऐसी आकृति बनेगी। बनाकर मैं आपको बस समझा दे रहा हूं, ऐसा आपको आकृति देखने को मिलेगा। केवल कितना डंडा, सिर्फ एक और दो डंडा हटाने से देखिए कितना वर्ग बचा है, दो ही वर्ग बचा, लेकिन डंडा कम से कम दो ही हटाना पड़ा। इसको इसको हटाने पर तीन डंडा हटाना पड़ रहा था, लेकिन ऊपर वाली आकृति गायब करने पर सिर्फ दो ही डंडा हटाया हमने और यहाँ पे दो वर्ग हमको देखने को मिल गए, यानी न्यूनतम दो वर्ग, दो डंडा ही, दो तिलियां ही हटानी पड़ेंगी। यह भी अच्छा प्रश्न था। तो दोस्तों अगर आपको मेरे reasoning ट्रिक्स को सीखना है, पेन फ्री रिजनिंग ट्रिक्स सीखना है, बिना पेन चलाए चाहते हैं आपकी reasoning के अधिकांश प्रश्नों को आप तेजी से हल कर लें, तो आप हमारे पेड कोर्स से जुड़ सकते हैं और इस व्हाट्सएप नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इसे अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।